Hello friends, welcome back to my channel the data Singh. तो आज की इस वीडियो में बात करने वाले हैं एक एडवांस python कॉन्सेप्ट के बारे में जिसको कहते हैं decorators. तो उसके बारे में बात करने से पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दो, और अगर आप python सीख रहे हो तो प्लीज़ इस प्लेलिस्ट पे जाके और इस प्लेलिस्ट की और वीडियोस भी ज़रूर देखना, हो सकता है इसमें से काफ़ी सारी वीडियोस आपके लिए काफ़ी काम की हों। तो विदाउट वेस्टिंग एनी टाइम हम मूव करते हैं डेकोरेटर के कॉन्सेप्ट पे। तो आज से थोड़े टाइम पहले हमने एक वीडियो बनाई थी जिसके अंदर हमने क्लासेस के बारे में बात करी थी और हमने बात करी थी कि एक नॉर्मल मेथड और एक क्लास मेथड के अंदर क्या डिफरेंस होता है। तो जब हम ये बात कर रहे थे तब हमने यहाँ पे एक डेकोरेटर यूज़ किया था जिसका नाम था क्लास मेथड। तो उस टाइम पे मैंने आपको बोला था कि हम आने वाली वीडियोस के अंदर, फ्यूचर वीडियोस के अंदर we will be discussing about the decorator class method और डेकोरेटर क्या होता है इन इन शॉर्ट। तो आज वो टाइम आ गया है और आज हम बात करेंगे डेकोरेटर के बारे में। तो सबसे बेसिक चीज़ के व्हाट इज अ डेकोरेटर। तो डेकोरेटर क्या होता है, वो एक फंक्शन के साथ लगता है and it modifies the behaviour of a function. ठीक है, तो एक फंक्शन को बेसिकली फंक्शन के अंदर कुछ एडेड मतलब कुछ फंक्शनैलिटी ऐड कर सकता है एक डेकोरेटर, कुछ कैलकुलेशंस परफॉर्म कर सकता है। तो बेसिकली एक तरह से आप यही बोलोगे कि एक अलग फंक्शनैलिटी ऐड कर रहा है वो ये आपके एग्जिस्टिंग फंक्शन के अंदर। तो जैसे कि इंक्रीमेंट यहाँ पे एक फंक्शन था, जब आप क्लास मेथड इसके साथ डेकोरेटर लगा देते हो तो उसके अंदर एक एडिशनल फंक्शनैलिटी ऐड हो जाती है कि वो क्लास के नेम से कॉल हो सकता है। तो अब हम ये नहीं बात करेंगे कि कौन-कौन से decorators होते हैं, क्योंकि प्री एग्जिस्टिंग decorators जो हैं वो आप जब python के साथ काम कर रहे होगे आपको बहुत सारे मिल जाएंगे। तो हम प्री एग्जिस्टिंग डेकोरेटर के बारे में बात नहीं करेंगे, हम बात करेंगे decorator python में बनाते कैसे हैं और किस तरीके से वो यूज होता है। तो वो बात हम करने वाले हैं। तो उसके लिए हम चलते हैं अपनी एक नई जुपिटर नोटबुक पे। अब यहाँ पे पहले सिंपली एक फंक्शन बनाते हैं और ये फंक्शन क्या करता है, ये फंक्शन सिंपली प्रिंट कर देता है इन फर्स्ट फंक्शन। ठीक है, अब यहाँ पे हमारा एक फंक्शन बन गया है जिसका नाम है द फंक्शन वन। अब इसको कॉल करते हैं, फंक्शन वन कॉल करेंगे तो ये क्या करेगा, या प्रिंट कर देगा इन फर्स्ट फंक्शन। अब मैं क्या चाहता हूं कि ये फंक्शन जो है बेसिकली ये कॉल जब हो रहा है तो उससे पहले ये कुछ और काम भी करे, मतलब इसकी फंक्शनैलिटी को मैं थोड़ा बढ़ाना चाहता हूँ। तो या एक और छोटी चीज़ देते हैं कि एक यूज केस देखते हैं कि एक अब आपका फंक्शन है तो बेसिकली वो फंक्शन क्या करता है, कैलकुलेट। ठीक है, ये फंक्शन है और ये बेसिकली एक नंबर रिटर्न करता है कुछ भी, लेट से हंड्रेड, ठीक है, वन या थाउजेंड। अब ये सेम फंक्शन को आप बोल सकते हो कि डेकोरेटर यूज करके आप इसे बोल सकते हो इन आईएनआर। तो उसके बाद क्या होगा, मतलब आप ये एक्सपेक्टेड एक्सपेक्टेड फंक्शनैलिटी होनी चाहिए कि जब आप ये डेकोरेटर लगा रहे हो इन आईएनआर तो ये वन थाउजेंड रुपीज़ जो है वो एज इट इज मतलब प्रिंट हो जाए आईएनआर में, ठीक है। अगर आप इसको करते हो इन यूएसडी तो बेसिकली क्या हो कि ये जो थाउजेंड रुपीज़ हैं ये डॉलर में कन्वर्ट होके और डॉलर के हिसाब से उसका रेट जो है वहाँ पे दिखे। ऐसी मतलब मल्टीपल कंट्री की मल्टीपल करेंसी के बेसिस पे आप इसे बना सकते हो। तो ये फंक्शनैलिटी जो है आप decorators यूज करके अचीव कर सकते हो। तो अब डेकोरेटर होता क्या है? डेकोरेटर बेसिकली खुद में एक फंक्शन ही होता है। आ, अगर हम बात करें एक डेकोरेटर की तो इसको हम कर देते हैं एडिट। मैंने इसको सिंपल इसीलिए रखा था, अभी आपको समझ आ जाएगा रीज़न मैंने इसको इतना सिंपल फंक्शन क्यों बनाया हुआ है यहाँ पे। डेफ डेकोरेटर फंक, ठीक है, ये एक decorator function बना दिया मैंने। अभी decorator function क्या कर रहा है, इस decorator function का एक काम है कि ये प्रिंट करता है पहले तो इन डेकोरेटर फंक, ठीक है। उसके बाद अब डेकोरेटर जो फंक्शन, अगर कोई फंक्शन जो है वो डेकोरेटर कैसे बनता है कि उसके अंदर एक फंक्शन इंप्लीमेंट होता है, इसको आप कुछ भी नाम दे सकते हो, हम इसको इनर नाम देंगे सिंप्लिसिटी के लिए। और यहाँ पे क्या होगा कि आप, और ये जो decorator function है ये एक फंक्शन एक्सेप्ट करेगा एज आर्ग्यूमेंट। उसके बाद इसने क्या करा, इनर फंक्शन, इनर फंक्शन के अंदर यहाँ पे आप जो भी आपको काम करना है यहाँ पे आप वो काम करोगे जो आपके एक्चुअल फंक्शन, मतलब ये फंक्शन वन के कॉल होने से पहले होना चाहिए था। फिर आप यहाँ पे ये जो फंक्शन यहाँ पे इसने रिसीव किया है इसको कॉल कर दोगे, और फिर यहाँ पे आप करोगे जो फंक्शन कॉल करने के बाद आपको काम करना है। और एट दी एंड आप इस फंक्शन से जो बाहर वाला फंक्शन है उससे आप रिटर्न कर दोगे अपना फंक, सॉरी इनर, ठीक है। तो अब ये चलेगा कैसे, अब इसको थोड़ा समझते हैं। कोड तो हमने लिख लिया है। तो जब भी आप एक फंक्शन जो है फंक वन बनाया आपने, अब इसके ऊपर अगर आप लगा दोगे डेकोरेटर, decorator function जो था ये हमारा डेकोरेटर बन जाएगा। इसको हम ऐसे तरीके से यहाँ पे लिख देंगे। और अब क्या हुआ कि हमने डेकोरेटर फंक यहाँ पे लगा दिया। अब होगा क्या कि जो फंक फंक्शन वन जो है ये बेसिकली पास हो रहा है डेकोरेटर फंक्शन को एज अ पैरामीटर।
तो यहाँ पे जो यहाँ पे आके फंक में आ रहा है that is the function one, ये पूरा फंक्शन python जो है उसके अंदर फंक्शंस ऑब्जेक्ट होते हैं, तो ऑब्जेक्ट की तरह इसे हम पास कर सकते हैं। तो इसी तरीके से जो decorator function है इसको यहाँ पे ये पास हो जाएगा, और वंस ये इसे पास हो जाता है तो क्या होगा, decorator function खुद इंप्लीमेंट होगा। और ये इनर फंक्शन जो है बेसिकली ये किस तरीके से काम करेगा कि आपने जो भी काम फंक्शन को कॉल करने से पहले करना है वो यहाँ पे कर सकते हो, जो काम बाद में करना है वो यहाँ पे कर सकते हो, और उसके बीच में आप ये फंक्शन को एक्चुअल में कॉल कर देते हो। आपका जो फंक्शन कॉल हो रहा है वो डेकोरेटर के थ्रू हो रहा है, विदाउट मतलब एक्चुअल फंक्शन कॉल जो है वो डेकोरेटर के अंदर जाके हो रहा है, डेकोरेटर के बाहर नहीं हो रहा है। तो बेसिकली ऐसे इस तरीके से डेकोरेटर जो है आपके फंक्शन की जो यूटिलिटी है उसे चेंज कर देता है। तो अब आपने जब ये कॉल ये फंक्शन हुआ तो देखो इन डेक अभी ये फंक्शन कॉल नहीं हुआ है इस, इस लाइन पे, बट क्योंकि ये जब आपने ये डेकोरेटर फंक करा तो इस डेकोरेटर फंक ने इस फंक्शन को कॉल कर दिया, और ये फंक्शन कॉल के अंदर आर्गुमेंट पास हुआ फंक्शन वन, और ये फंक्शन कॉल हुआ, उसने ये प्रिंट करा इन डेकोरेटर फंक। उसके बाद ये एक, एक नया फंक्शन बना यहाँ पे जिसके अंदर कुछ पहले के स्टेप्स थे, फिर function actual function call, then कुछ बाद के स्टेप, और फिर ये रिटर्न कर दिया इनर फंक्शन। तो अब जब भी आप ये फंक्शन वन को कॉल करोगे तो एक्चुअली में ये इनर फंक्शन कॉल होगा, आपको ये चीज़ ध्यान रखना था। और यहाँ पे इस चीज़ को करके भी देख लेते हैं। तो आपने जैसे ही फंक्शन वन को कॉल किया तो एक्चुअल में फंक्शन कौन सा कॉल हो रहा है, इनर, क्योंकि डेकोरेटर ने इस फंक्शन को इससे रिप्लेस कर दिया है। तो अब देखो यहाँ पे आपने सबसे पहले प्रिंट हुआ do your work before original call, ठीक है, फिर एक्चुअल फंक्शन कॉल हुआ तो इन फर्स्ट फंक्शन प्रिंट होना चाहिए, in first function, and do your work after the original call, और यहाँ पे आपका बाद का जो काम है वो हो गया। तो आई होप कि आपको ये समझ आ गया होगा। थोड़ा एडवांस कॉन्सेप्ट है, अगर नहीं समझ आया एक बार वीडियो को जरूर दोबारा देखो, तब भी नहीं समझ आता तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हो, और आप मेरे से लिंक्डइन पे भी कनेक्ट कर सकते हो, इंस्टाग्राम पे भी कमेंट कर सकते हो, सबकी आईडीज जो है आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगी। और मैं आपके जो आंसर्स हैं, क्वेश्चंस हैं, उनका आंसर जो है जल्दी से जल्दी और जिस भी मीडियम से मैं दे पाऊंगा मैं देने की कोशिश करूंगा उसको। And thanks for watching this video. Next video में हम बात करने वाले हैं कि डेकोरेटर के अंदर हम आर्ग्यूमेंट्स को कैसे हैंडल करते हैं, कि हमारा जो फंक्शन वन था इसके अंदर अभी कोई आर्ग्यूमेंट पास नहीं हो रहा है, तो अगर वो आर्ग्यूमेंट पास करेंगे तो किस तरीके से उसे हैंडल करेंगे, तो उसको हम नेक्स्ट वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। अगर वीडियो को अभी तक लाइक नहीं करा तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कर देना, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना, and thanks for watching this video once again. Bye.